बिस्मिल्लाई रोमानी रहीम असलाम अलेकूम वेलकम टू स्माइली फूड और मैं हूँ नाहिद आज हम रमजानी स्पेशल में बनाएगे दही वड़े ये दही वड़े इतने सॉफ्ट और जूसी बनते हैं कि मुँमें रखते ही गुलने लगते हैं इसे बनाने के लिए न दही वड़े बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 1500 ग्राम जो उड़त की दाल आती है न सफेद रंकी छिलके बगएर वाली तो उसे मैंने 6 गंटे के लिए पानी में भीगो कर रखा था ये देखिए इस तरह से ये उड़त की दाल होती है सफेद वाली तो इसे अच्छी तरह स पाद कर बंदर से टूटवाज रहे है अब मिक्सर जार में हम डाल कर इसे बारिक पीश लेगे लेगे डाल जितनी अच्छी तरह से बीगी होगी उतने अच्छी हमारे जो धही बड़े है वो अंदर से सौफ्ट बन कर तैयार होगे अगर आपको जरुअ पड़े तो ही जई भारे बटन करते हुए पीश लेना है बारीक और दाल को मैं ने पीश लिया है और जरूरत पर्णने के हिसाब से एक चमभी पानी डालकर पषा है एक बड़े से बटन में निकाला लेगे ताके अशाली दाल जब पीश जाए तो इसे फैठने में हमें आसानी हो इसी तरह सारी दाल को हम पीस कर तैयार कर लेते हैं देखिए सबी दाल को मैंने पीस लिया है और जरूरत के मुताबिक इसमें तीन से चार चमच पानी डाल कर इस तरह से दाल को पीस लिया है और दाल को थोड़ा सामें दरदरा सा रखना है बिल्कुल बारिक डाल ना हो तो भी चलेगा हलकी दरदरी हो तो भी इसका टेक्स्चर बहुत अच्छा आता है अब ये दाल के बेटर को दो मिनट के लिए हम अच्छी तरह से हाथों की मदश से फैट लेगे जिसके वहाँ से ये दाल अच्छी तरह से फलपी हो जाएगी और जो दही बढ़ा है वो बहुत ही अच्छा अंदर से सॉफ्ट बन कर तयार होगा दाल आपकी हलकी सी हो जाएगी और इसका कलर भी थोड़ा हलका हो जाएगा लाइट कलर हो जाएगा इतना फेटना है आपको दो मीनट तक देखिए मैंने अच्छी तरह से बेटर को फैट लिया है अब इससे चेक कर लेते हैं कि फलपी हुआ है कि नहीं हमारा आटा तो एक कटोरी में पानी ले लेगे देखिए पानी में अच्छी तरह से बेटर हमारा तेर रहा है इसका मतलब है बेटर को हमने अच्छी तरह से फैट लिया है अब हमारे दई वड़े अच्छी तरह से सौफ्ट बनकर तयार होगे तब इसमें हम मसाले डाल देते हैं तीन से चार बारीक कटिवी हरी मीड डालेगे एक इंच अध्रक का लेकर उसे बारीक बारीक काट लिया है चार से पाच कड़ी पत्ता लेकर उसे भी बारीक काट लिया है एक चमच दरदरी काली मिर्च का पाउडर थोड़ा सा बारिक कटावा हरा धनिया और नमक डालेगे टेस्ट के मुताबिक फिर से इन सब चीजों के अच्छी तरह से मिक्स कर लेगे और दो मिनट तक और फेट लेगे जितना आप ये बेटर को फेटेगे अच्छे आपके दही वड़े सॉफ्ट बनेंगे अंदर से आज बिना सोड़ा डाले ही ये दही वड़े को हम बनाएगे ये देखे बेटर को मैंने अच्छी तरह से फेट लिया है बेटर हमारा फूल कर डबल साइज में हो गया है और बस इसी तरह का बेटर चाहिए हमें तो अभी मैं इसे साइड में रख देती हूँ ढखकर 15-20 मिनट के लिए और वहां तक जो में दही वड़े के लिए दही तैयार करते हैं यहाँ पर देखे मैंने 600 ग्राम दही लिया है तो दही हमें बहुत ज्यादा खटी वाली भी नहीं चाहिए ताजा ही दही लेना है हमें थोड़ा से उसमें नमक डाले गया हम और यहाँ पर 5-6 चमत मैंने शक्कर लिए हैं यह डाल देते यह दही बढ़े थोड़े से मीठे होते हैं तो बहुत अच्छे लगते हैं खाने में अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले गया हम शक्कर पिगल जाने तक अच्छी तरह से मिक्स कर लेना हमें ये दही का जो टेक्स्चर है वो क्रीमी और थोड़ा सा पतला चाहिए आदा ग्लास में इसमें पानी डालूगी थोड़ा पानी कम लग रहा है मुझे इसमें और पानी डाल रही हुआ दही वड़े जो होते हैं उसमें मेन इंग्रीडियन्स उड़त की दाल और ये दही होता है तो दही हमें यह आपर ज्यादा लेना है चेक कर लेती हुमें के दही बराबर है के नहीं तो दही में पानी डालकर हमें चेक कर लेना है कि दही हमें जिस हिसाब से चाहिए उतना है के नहीं तो आगे मैं आपको बताती है कि मैंने कितना पानी डाला है इसमें अभी एक गिलास पानी डाल दिया है मैंने तो शक्कर कम लगने की वयासे मैं इसमें तीन चम्मच और शक् तो टोटल यहाँ पर मैंने 7-8 चम्मच शक्कर डाल दी हूँ 600 ग्राम दही में और यह थोड़ा गाड़ा लग रहा है तो इसमें और पानी डालूगी और आपको मैं बता दूगी कि मैंने कितना पानी डाला है इसमें क्योंकि यह थोड़ी सी दही पतली रखेगे जब जाके दही वड़े में जो वड़े बनाएगे हम तो उसमें दही हमारा अच्छी तरह से एब्जर्ब हो जाएगा देखिए शक्कर अच्छी तरह से पिघल गई इसमें दही की थिकनेस इस तरह की चाहिया में और कितना क्रीमी दही हमारा यह देखिए और मैंने देड़ गिलास पानी डाला है 600 ग्राम दही में अब इस पर थोड़ा सा हम तड़का करेगे तो चलिए इस पर तड़का कर लेते हैं देखिए तड़के के लिए गैस पर एक तड़का पैन रखा है उसमें एक चम्मच तेल डाला है थोड़े से हम राई के दाने डालेगे बहुस ज्यादा नहीं डालना है बस थोड़े से और थोड़ा सा हम इसमें जीरा डालेगे दो पींच हमने हिंग लिए ये डाल देगे चार से पाच कड़ी पत्ता लिया है ये भी डाल देते हैं गैस की फ्लेम धीमी रखेगे गैस बन कर दे गया और इसमें गैस बन करने के बाद चार हरी मिच बारिक काटके डालेगे हरी मिच और कड़ी पत्ते को बहुत ज्यादा जलाना नहीं है यह देखी तड़का हमारा रेडी है अब दभी पर डाल देते हैं तड़का डाल दिया है मैंने उपर से थोड़ा सा बारिक कटा वहरा धनिया दाल देगे दभी के अंदर तड़का डाल दिया है मैंने एक बार मिक्स कर लेते हैं और यह बहुत ही मजे का दभी हमारा तयार हो गया है वड़े के लिए अब इसमें ढखकर साइड में रख देती ह और वड़े बनाने के लिए गैस पर तेल रख देते हैं वड़े को फ्राय करने से पहले हमें एक बड़े से बर्तन में गुनगुना सा पानी तयार रखना है ताकि जब वड़े फ्राय हो जाए तो हम इसे पानी में डाल दे तो चलिए अब वड़े को फ्राय कर लेते हैं ग बंगू ठेकी मदर से इसमें होल करेगे देखिए इस तरह से और इसे तेल में डाल देना है आप चाहें तो गोल-गोल भी इसे बना सकते हो एक बार में थोड़े-थोड़े ही दाले और इसे फ्राइ करें मीडियम फ्लेम पर इसका थोड़ा से इसका से तेल दाले गया है देखिए इसे पलता देती में जो मेदू वड़े होते है तो वो थोड़े से इसका बेटर जो होता है वो गाड़ा होता है और ये दही वड़े का बेटर जो है थोड़ा सा पतला होता है इसका शेफ अगर बराबन नहीं आए तो भी कोई बात ने इसे हम दही में डालने वाले तो बहुत अच्छी तरह से ही सॉफ्ट हो जाते हैं अगर आपको इस तरह से डालते ना आए तो आप गोल-गोल बड़े की तरह भी इसे फ्राई कर सकते हूँ यह अंदर से बहुत ही सॉफ्ट और उपर से क्रिस्पी बनके तैयार होते हैं एक पर फिर से मैं बता देती हूँ आपको अगर आपको हातों से डालते नहीं आता हो तो आप इस तरह से कोई बड़ा चम्मच ले ले और उसका उल्टा भाग ले ले उस पर थूड़ा सा पानी लगा ले यह बेटर को इस पर चम्मच पर डाल दे और इसमें भी सुराव कर ले यह देखिए बहुता ही आसानी से हो जाता है और इस तरह से चम्मच को डाल दे तो इस तरह से भी आप वड़े को प्राय कर सकते हो तो आपको जिस तरлыखे से बनाना आसान लगे उस तरह से आप इससे बना सकते हो देखिए इस तरह से हाथों को सम्मालते हुए डाले क्योंकि तेल गरम है आपर माशाला ये दही वड़े खाने में बहुत ही मज़े के लगते अभी गर्मी का मोसम भी है और दही की कोई भी चीज आपने खाना चाहिए और रोजे में तो दही हमें खाना ही चाहिए तो इस तरह से दही वड़े आप एक बार ज़रूर बना कर ट्राय करें बहुत ही मज़े के लगते ये देखिए ये फ्राय हो गए बस इस तरह से हलका सा गोल्डन कलर आ जाए तो हमें इसे उतार लेना है माशालला ये देखिए एक तोड़कर भी मैं बता देती हूँ कि अंदर से कितना सॉफ्ट बनाए कितने क्रिस्पी बने इसकी आवाज सुनिए और मैं तोड़कर भी बता देती हूँ कि अंदर से कितने सॉफ्ट बने ये देखिए यह देखिए, कितने soft बने यह, यह देखिए, दही में जाकर तो यह और भी ज्यादा soft और tasty लगेगे, आप चाहे तो ऐसे भी वड़े को खा सकते हो, बहुत ही tasty लगते हैं यह, हमने जो भी मसाले दाले उससे यह जो वड़े हैं, बहुत ही tasty लगते हैं, लेकिन हम इसको दही बना रहे हैं, इसलिए हम इसे दही में डालने वाले हैं, तो थोड़े वड़े में फ्राय कर लेती हूँ, और जो हमने गुन गुना पानी तयार रखा है, उसमें डालेगे, तो अभी यह आपर देखिए, मैंने इतने वड़े को फ्राय कर लिया है, और अभी एक प्लेट औ अंदर वड़े के वो निकल जाए, ऐसा बरतन ले, जिसमें वड़े हमारे अच्छी तरह से दूप जाए, अब यह वड़े को हम 15 मिनट के लिए ऐसे ही रहने देखे, यह देखिए 15 मिनट हो गए है, हमने इसे हलके से गरम पानी में डाला था, तो यह बहुत जल्दी सॉप अगर यह ज्यादा सॉप्ट हो जाए, तो आप 10 मिनट में भी इसे निकाल सकते हो, अब इसे हम दो चम्मच में इस तरह से निकाल कर दबाएगे, हलका सा दबाना है, यह टूटे नहीं, बस हलका सा थोड़ा सा पानी निकल जाए, यह देखिए हलका सा मैंने से दबा लिया ह अब जो बर्दन में हम करना है, उसमें हम डालते जाएगे, देखिए हलका हलका इसे दबादेना है, थोड़ा-थोड़ा इसका पानी निकाल लिया है, आप चाहे तो इसे हातों की मदद से भी इसका पानी निकाल सकते हो, इस तरह से दबाते हुए, देखिए सब भी वड़े जो फ्राई किये थे हमने उससे सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है अब जो दही को हमने पहले से बना कर रखा है वो दही ले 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 थे वड़े फ्राई हो रहे थे वहां तक दही को मैंने फ्रीज में रख दिया था ताकि दही हमार अच्छे से हो जाए क्योंकि यह जो दही वड़े वो ठंडे करके ही खाते ठंडे खाने में यह बहुत ही मज़े की लगते हमने जो यह दही में राई जीरा कड़ी पत्ता हींग और हरी मीज का तड़का दिया था ना तो यह क्रीमी सा जो दही है इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आ जात है माशालला आप देख सकते हो अब इसे कितने बहतरीन दिख रहे है यह जब इसे हम एक घंटा फ्रीज में रखकर और ठंडा करेगे और ठंडा होने के बाद इसे खाएगे तो और भी ज्यादा टेस्टी लगते है यह दही वड़े तो इस रमजान में आप यह रेसिपिक क जरू ट्राइ किजिएगा यह देखिए दही मैंने डाल दिया है और अभी थोड़ा दही बचा के रखाए उपर से जब हम इसे सर्व करेगे उस टाइम पर भी दालेगे क्यूंकि जो यह वड़े है दही को अपने अंदर सोख करेगे इसलिए थोड़ा दही बचा के और यह थंडे हो जाएगे इसके बाद हम इसे सर्व करेगे एक घंटा हो चुका है प्रीज में से हमने यह दही वड़े को निकाल लिया है और थंडे थंडे यह खाने में बहुत ही मस्त लगते है हमने जो हरी मीच इसमें दही में डाल लिए तो थोड़ी सी स्पाइसी टेस लगता है यह दही में और मीठा खटा बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है तो चलिए इससे सर्व कर लेते हैं यह जो दही बचा के रखी थी हमने उपर से भी डाल देते हैं तो इसमें थोड़ी दही ज्यादा ही होती है दही से यह वड़ों में बहुत ज्यादा टेस्ट थोड़ा आपको मेर्याच की एक लाइक की दो मेरा हम आपको झाला को बूरसिपी प्संद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर के जिएगा और अगर अगर अपनी मेरे चैनल को सबस्क्राइब के नहीं किया कर दो कर दो को सी कि इंक कर दो कर दो ठून कर दो कर दो झाल झाल